ओ my God Saurabh Ganguly से मिलने का मौका।
जी हाँ, इस 28 से 31 मार्च Testbook सुपर कोचिंग आपके लिए लेकर आया आखिरी मौका सेल और दादा से मिलने का मौका। सभी सुपर कोचिंग पर आपको मिल रहा है अप टू 90% ऑफ एंड 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी, और तो और दो साल की वैलिडिटी वाला Testbook पास आपको मिल रहा है सिर्फ रुपीज 279 में। तो अगर आप SSC, bank, teaching, engineering, UPSC, state PSC, defence जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अभी एनरोल कीजिए, क्योंकि यह मौका नहीं मिलेगा दोबारा। Hello and welcome to Testbook super coaching. तो आज हम यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं SSC GD को लेकर, और डिस्कशन ये है कि जीडी की जब वैकेंसीज आई थी तब नंबर चौबीस हज़ार के आसपास था, जो बढ़ते बढ़ते पचास हज़ार एक सौ सतासी पहुँच चुका है। तो वही हम डिस्कस करने वाले हैं, जो अभी रिजल्ट आया नहीं है लेकिन वैकेंसीज जो है वो लगातार इंक्रीज हो रही हैं। तो ये जो बढ़ती हुई वैकेंसीज है इसका क्या इफेक्ट पड़ने वाला है आपकी cut off पर। देखिए, जो cut off होती है वो सीधे सीधे डिपेंड करती है कितने कैंडिडेट्स अपियर हुए और कितनी वैकेंसीज थी। तो वही हम डिस्कस यहाँ पर करने वाले हैं और गौरव सर भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो गौरव सर, वैसे तो बहुत खुशी की बात है, पिछली बार से ऑलमोस्ट दुगनी वैकेंसीज हो चुकी हैं। जो पिछली बार नंबर पच्चीस हज़ार था वो पचास हज़ार हो चुका है, और अभी भी जो नंबर वो टेंटेटिव है, फाइनल वैकेंसीज नहीं आई है, तो कहीं ना कहीं अभी भी एक उम्मीद है कि वैकेंसी और बढ़ सकती है। तो सर पाँच हज़ार वैकेंसीज अभी बढ़ी हैं, पैंतालीस से पचास हज़ार गई हैं। तो cut off पर आपको क्या लगता है क्या इफेक्ट पड़ने वाला? हम डिस्कस आगे करने वाले कि expected cut off क्या रह सकती है। अगर आप एक छोटे में बताना चाहें दो चार शब्दों में क्या इफेक्ट पड़ने वाला है?
अ, सर एक तो पहले कि क्या था कि लास्ट टाइम जो थी वे- अ, लोगों ने ज़्यादा भरा था, लोगों ने, और हाँ, तो और इस बार क्या है कि कम भरा गया है और वैकेंसीज जो है बढ़ती जा रही हैं।
जी हाँ, फॉर्म पिछली बार इकहत्तर लाख आई थी, इस बार चौवन लाख थी सिर्फ। हाँ।
तो मुझे लगता है कि एज़ कंपेयर टू जो वैकेंसीज थी, लोग सोच रहे थे कम वैकेंसी है, लोगों ने, कई लोगों ने इस वजह से भी फॉर्म नहीं भरा था कि लास्ट टाइम यार इतनी वैकेंसी आई थी, इतने लोगों ने भरा था, कंपटीशन बहुत ज़्यादा था।
हम्म हम्म
बट इस बार जब लोगों ने वैकेंसी देखी, बोले कम वैकेंसीज हैं, तो लोगों ने कम भरा, और बाद में जैसा कि आपने बताया कि वो बढ़ते बढ़ते आज पचास हज़ार वैकेंसीज हो गई हैं। तो मुझे लगता है कि अब यहाँ पर कहीं ना कहीं cut off जो है, कंपटीशन जो है थोड़ा सा कम होने वाला है, तो ये मेरी तरफ से लगता है।
तो जैसे सर ने कंपटीशन की बात करी, तो जो हमारे पास जो डिटेल्स आई हैं, जो आंकड़े आए हैं आरटीआई के जरिए और ऑफिशियल्स के जरिए, तो वो ये पिछली बार लगभग 71 लाख स्टूडेंट ने अप्लाई किया था, जिसमें से 42 लाख स्टूडेंट जो है वो अपियर हुए थे, अटेंडेंस इतनी रहती है, और इस बार चौवन लाख फॉर्म आए। तो सीधे सीधे पर जो फॉर्म है वही आपके कम हो गए लगभग 17 लाख, और 32 लाख के आसपास स्टूडेंट्स अपियर हुए। अब एक आप कैलकुलेशन करेंगे तो आप देखेंगे पिछली बार एक सीट पर एक सौ अड़सठ बच्चे कॉम्पीट कर रहे थे, और इस बार जो नंबर है वो सिर्फ पैंसठ रह गया है।
हम्म, बिल्कुल सर।
तो भाई जब नंबर इतना डाउन हो गया है कंपटीशन का, तो कहीं ना कहीं cut off जो है वो आपकी कम जाने वाली है। अब cut off जा कितनी सकती है उसको एक बार हम थोड़ा सा समझ लेते हैं।
तो देखिए एग्जाम पैटर्न से आप लोग अवेयर है, चार सब्जेक्ट आपके आते हैं, पैटर्न भी आपका इस बार चेंज हुआ था, ये भी आपको पता ही है। तो इसमें चार सब्जेक्ट रहते हैं, रीजनिंग के 20 क्वेश्चंस 40 मार्क्स के आते हैं, जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस के 20 क्वेश्चंस 40 मार्क्स के, मैथमेटिक्स के 20 40 मार्क्स के और इंग्लिश या हिंदी जो भी आपका 20 क्वेश्चंस 40 मार्क्स, यानी टोटल आपके 80 क्वेश्चंस आते हैं 160 मार्क्स से और आपको एक घंटे का समय दिया जाता है। ये एग्जाम पैटर्न है। अब आप एग्जाम दे चुके हैं तो इसके बारे में ज़्यादा बात करने की जरूरत है ही नहीं। अब cutoff की बात करते हैं, हम डायरेक्ट जो है cutoff पर चलते हैं, कितनी एक्सपेक्टेड cutoff रह सकते हैं। ओवरऑल एक हम जनरल तौर पे देखते हैं cutoff आपकी कितनी रहेगी। तो देखिए अनरिजर्व कैटेगरी जो cutoff है वो लगभग आपकी 100 से 110 के आसपास रह सकती है। 100 से 110 के आसपास आपकी जो है वो cutoff रह सकती है। अगर आप इस एरिया में आ रहे हैं, इस जोन में आ रहे हैं, तो आप कहीं ना कहीं सेफ हैं, आप पीईटी की तैयारी शुरू कर सकते हैं। अब ओबीसी की cutoff जो है आपकी 95 से 102 है। अब देखिए आप सोच रहे होंगे अनरिजर्व और ओबीसी में इतना कम डिफरेंस क्यों है। आप देखिए चाहे banking हो या SSC हो, आप कोई भी रिजल्ट उठा के देखेंगे तो जनरल और ओबीसी के बीच में अब ज़्यादा फर्क नहीं रहता है cutoff में, 2 4 5 नंबर मैक्सिमम रहता है। अब वो नहीं होता कि भाई अनरिजर्व की 100 जा रही है तो ओबीसी की जो है 70 या 75 जाएगी, वो नहीं होता है। एससी कैटेगरी में आपकी जो cutoff है वो 82 से 88 के आसपास जाएगी। एसटी कैटेगरी में आप 75 से 82 के बीच में cutoff को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एक और कैटेगरी है जो यहाँ पर मिस है, वो मैं आपको बता दूं, ईडब्ल्यूएस। तो ईडब्ल्यूएस में जो आपकी cutoff है वो लगभग जाएगी 90 के आसपास, 90 के आसपास जो है आपकी ईडब्ल्यूएस में cutoff जा सकती है। अनरिजर्व, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में 5-5 नंबर का ही फर्क रहता है, ये आपकी cutoff जा सकती है। अब एक चीज और, ये जो cutoff है ये आपकी नॉर्मलाइजेशन के बाद में बता रहा हूं, इतनी cutoff जाएगी। अब इसमें आपका जो रॉ स्कोर है वो डिपेंड करता है कितना है। रॉ स्कोर मान लीजिए अगर आपका 90 है और आपकी जो शिफ्ट है वो हार्ड रही है बाकी शिफ्टों के कंपैरिजन में, तो हो सकता है आपका स्कोर अट्ठानवे, निन्यानवे या 102 तक हो जाए, या हो सकता हो जो शिफ्ट ईजी या मॉडरेट रही हो तो उनका स्कोर 90 के बाद बानवे या तिरानवे हो। तो नॉर्मलाइजेशन में ऐसा नहीं कि सबका स्कोर जो है बराबर ही बढ़ता है, 10 ही नंबर बढ़ जाएंगे, किसी का एक ही नंबर बढ़ेगा, किसी के 8 नंबर बढ़ जाएंगे। ये डिपेंड करता है कि आप किस शिफ्ट में थे और उस शिफ्ट का पेपर किस लेवल का था, ईजी था, मॉडरेट था या हार्ड था, इसलिए नॉर्मलाइजेशन किया जाता है। तो गौरव सर, cutoff तो हमने यहाँ पर मोटा मोटी देख ली है, तो आपका क्या कहना है सर? cutoff देखिए पिछली बार से तो कम जाने वाली है, ये तय है, और हमने यहाँ पर देखा भी है कि भले ही थोड़ी ही सही सीजीएल हमने देखा, सीएचएसएल देखा और जीडी में भी, इन तीनों में एक कॉमन चीज क्या थी, पैटर्न चेंज हुआ है।
बिल्कुल सर,
पैटर्न चेंज हुआ है तो कहीं ना कहीं जब पैटर्न चेंज होता है तो cutoff जो है अपने आप कम हो जाती है, क्योंकि नया पैटर्न हर किसी के लिए होता है। और दूसरी बात सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि वैकेंसीज जो है वो पचास हज़ार पहुंच चुकी हैं और जो टोटल एप्लीकेंट्स जो अपीयर हुए वो सिर्फ बत्तीस लाख थे, जो कि पिछली बार की तुलना से दस लाख कम थे।
बिल्कुल सर।
तो सर आपको क्या लगता है cutoff जो है इतनी ही रहने वाली है कि अभी भी कुछ ऐसा अनएक्सपेक्टेड देखने को मिल सकता है?
यस। अ, नहीं सर, अ, मुझे देखिए <laughs> ये तभी हो सकता है कि और वैकेंसीज बढ़ जाएं तो फिर हो सकता है, क्योंकि अ, जैसा कि वैकेंसीज बढ़ती जा रही हैं तो ऑब्वियसली बात है चेंजेस देखने को मिलेंगे।
बिल्कुल।
जैसा सर ने बताया कि अभी एक सीट पे पैंसठ लोगों का कंपटीशन है, पहले 140 लोगों का कंपटीशन था लास्ट ईयर में। तो यहाँ पर और हमने एनालिसिस भी किया था, तो सर क्वेश्चन जो थे ना मॉडरेट लेवल के आए थे, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं आए थे, तो मॉडरेट लेवल के थे, बहुत ज़्यादा ईजी भी नहीं थे।
जी।
तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि cut off जो आपने बताई है, अगर इनके बीच में अगर लाई करते हैं, जैसे कि आपने बताया कि नॉर्मलाइजेशन के बाद अगर इतने मार्क्स आते हैं तो प्रिपरेशन, तो घबराइए मत। अगर कोई सोच रहा हो कि मेरे तो भाई अंठानवे नंबर ही बन रहे हैं, तो दोस्तों अंठानवे नंबर अगर आपके रॉ बन रहे हैं तो दोस्तों आप कहीं ना कहीं यहाँ पे लाई कर रहे हो और आप यहाँ पे सुरक्षित हो और आगे की प्रिपरेशन आपको करनी चाहिए।
बिल्कुल, यही बात जो सर ने मैं रिपीट कर दूं, ऐसा नहीं कि जो हमने बोल दिया है आप उसी मान लीजिए भाई। नॉर्मलाइजेशन जो है वो आपका यहाँ पर जो है वो होता है, तो अगर आप पचानवे नंबर छियानवे नंबर पर भी है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप बाहर हो गए हैं, आप नॉर्मलाइजेशन नॉर्मलाइजेशन के बाद जो है वो इस स्कोर पर आ सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी cut off रहने का अनुमान है। सभी कैटेगरीज की cut off जो हमने यहाँ पर जान ली है, अनरिजर्व, ओबीसी, एससी, एसटी सभी कैटेगरी की जो cut off है वो हमने डिस्कस यहाँ पर कर ली है। अब देखिए जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स हैं या आप जिन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनकी तैयारी करने का सबसे सही जरिया है, तरीका है, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए अभी चल रहा है आखिरी मौका सेल, तो यहाँ पर आप SSC CGL और सभी एग्जाम का सब्सक्रिप्शन जो है वो ले सकते हैं सिर्फ 556 में, यानी लोएस्ट एवर प्राइस पर। और इसमें भी आपको जो है वो इंस्टेंट डिस्काउंट मिल, इसमें भी आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा आपको। और यहाँ पर आपको सौरव गांगुली से मिलने का मौका ही मिल रहा है। और अगर आप इस ऑफर का लाभ लेना चाहते हैं तो आप ये ऑफर जो अट्ठाईस से इकतीस मार्च तक चलने वाला है और इसका लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लिंक पर आप जाइए, ये देखिए आपको सुपर कोचिंग के लिंक पर लेके चलता हूँ। ये देखिए आपको फाइव नाइन में छह महीने का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है, इसमें आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। मेरा कूपन कोड लगाइए अनुराग, अनुराग कूपन कोड लगाइए, डिस्काउंट मिल जाएगा। ये देखिए पाँच सौ छप्पन रुपए में छह महीने का, बारह महीने का ग्यारह सौ तेरह रुपए में और चौबीस महीने का सोलह सौ इकहत्तर रुपए में सब्सक्रिप्शन मिल रहा है। तो बेहतरीन मौका, बेहतरीन ऑफर, इस मौके इस ऑफर का लाभ उठाइए, अपने एग्जाम की प्रिपरेशन जो है वो शुरू कर दीजिए। तो चलिए सेशन को खत्म करने का समय आ गया, आप लोग अपनी एग्जाम प्रिपरेशन और अपडेट के लिए सुपर कोचिंग के साथ बने रहिए।